मिधिला रस रसिक एक संथ थे श्री नारायन दास जी महराज भक्त माली जी मामा जी उन्होंने लिखा गुरु बाबा से आज्या मांगे जनक नगर दर्शन के उतकंठा तो अपने मन में ओट लिये लची मन के आयस हो तो नगर दिखाऊं राम जी बोले गुर्देव अगर आपकी आग्या हो तो लक्ष्मन जी को नगर हम दिखा लाएं क्योंकि गुरु जी ने कहा कि लक्ष्मन जी नगर देखना चाहते हैं तो महराज जनक के अनेक सेवक हैं उनमें से चार को हम बुला लेते हैं आप नगर दिखा लाओगे क्या आप पहले कभी जनकपुर आए हो आपने कभी जनकपुर देखा ने हमने तो नहीं देखा हम तो पहली वार आए हैं गुरु जी बोले जब पहली वार आए आपने ही नहीं देखा तो इन्हें क्या दिखा लाओगी क्या आप जनकपुर धाम के तीर्थ के पंड़ा है आयस हो तो नगर दिखाऊं जो पंड़ा तीर्थन के लेकिन जब जनकपुर गए तो गईल गुमान भी सरीगे सेखी जद पी चले बन ठन के लेकिन फुलवारी के तो दसाबरनी नहीं जातो हो रगुन अन दन इगारी है ससुरारी के सौगातो हो रगुन इगारी है ससुरारी की सौगात ही रगुन मत मनिया मन में बुरा हमर सुनी बातो रगुनंदन इगारी है सस्रारी के सोगातो रगुनंदन यद्यपी जनकपूर में जब राम जी ने कहा कि हम नगर दिखा लाएं तो गुरु जी ने कहा कि नगर तो सेवक दिखाएंगे राम जी बोले हम एक तीसरा काम करेंगे पता नहीं कब तक सेवक नगर दिखाते रहें कब तक राम जी लक्षमन जी नगर देखते रहें हम साथ रहेंगे तो तीसरा काम करेंगे नगर दिखाए तुरत ले आवाँ हम जल्दी लोटा लाएंगे लेकिन यहां तो श्री जानिकी जी की महिमा है जनकपुर में प्रवेश करके भगवान श्री रागवेंद्र के रूप का जादू चला गौर कुमार लसे सुनुवासम सामर लागत नील नगीना और ऐसे श्री राम राजियस सकी दिखराय चवी सबके दिल छीना रूप को जादू चलाई चले अभिमान में आपन तानी के सीना लेकिन पुश्वाठी का में किंत लली मुक देखत लालकों आए गयो च्छनमाह पसीना बाल तिलक श्रम बिंद सुहाए ऐसी हमारे जनक नरेंद्र नन्न नहीं जाने की माता की महिमा है भगवान आए अब तो जनक पुर में गुरु जी ने कहा कि देखनाई नहीं दिखाना भी करव सुफल सब के नयन इन लोगों के नेत्र भी सफल नहीं हुए क्यों ये तो सब ग्यानी है और गो गोचर जहां लगी मन जाई सोसब माया जाना हुँ भाई तो क्या ये नेत्र माया को देखने के लिए मिले थे नहीं नहीं आज इनका भ्रम तूटेगा के नेत्रों से जो दिखाई देता है वो मित्या माया ही नहीं अरे सत्य के कौन कहे स्वयम सच्चिदानंद भगवान को देखा जा सकता है इसलिए जाई देखे आवह नगर लेकिन गुरुजी ने एक बात और कही कि राम जी हम यह समझ गए कि लक्षमन नगर देखे बिना नहीं रह सकते और आप लक्षमन को देखे बिना नहीं रह सकते जहां जहां बच्छडा चले तहां चली जावे गईया और कहे दादू जहां चले भगत जन तहां तहां जाए रमया